इधर दिल्ली में झारखंड कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव पर मंथन किया। प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष के साथ कांग्रेस कोटे के चारों मंत्रियों ने पार्टी के महासचिव केसी वेणुगोपाल से मुलाकात की। केसी वेणुगोपाल के आवास पर करीब ढाई घंटे बैठक चली, जिसमें लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस नेताओं से फीडबैक लिया गया। साथ ही झारखंड के लिहाज से मैनिफेस्टो में क्या होना चाहिए, इस पर बातचीत हुई। बैठक में कांग्रेस के उम्मीदवारों के नामों पर भी चर्चा की गई।
चौदह जो लोकसभा सीटें हैं झारखंड में, चाहे वो हमारे संगठन की हो चाहे गठबंधन की हो, उसको कैसे जीतना है, उन सारी चीजों पर आज चर्चा हुई है। और लगातार हम लोग यहाँ आते हैं और अपनी बात बताते हैं और जिस तरह से सभी लोगों ने अपनी बात बताई है, हम ये कह सकते हैं कि जो संगठन और गठबंधन दोनों जो चौदह सीटों पर हम चुनाव लड़ेंगे पूरी ताकत के साथ लड़ेंगे और जो जिस तरह की चर्चा हुई है हम ये कह सकते हैं कि जीत भी हमारी सुन। और अब सारी चीजें फाइनल स्टेज में आ रही है तो निश्चित रूप से हमारे संगठन प्रभारी हैं आदरणीय केसी वेणुगोपाल साहब, तो उनसे भी एक चर्चा होनी लाजमी है और उस निमित्त हम लोगों ने आज चर्चा की है। और हम समझते हैं जो इस तरह से इंडिया गठबंधन के सभी साथी एकजुट होकर के लड़ाई लड़ने की बात कर रहे हैं, निश्चित रूप से हम लोग उस दौर में आगे निकले। लोकसभा चुनाव लड़ने वाले जो एस्पिरेंट्स हैं उन पे चर्चा लगातार होती रही है और उस निमित्त हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। हमें तो नहीं लगता कहीं इस तरह की कोई चर्चा है। ये सही है कि जब तक ये चीजें डिक्लेयर नहीं हो जाती है तब तक चारों मंत्री भी लड़ रहे हैं, प्रदेश अध्यक्ष भी लड़ रहे हैं और बाकी जितने सीनियर लीडरान हैं, हर सीट पे तीन उम्मीदवार हैं, तीन से लेकर के आठ उम्मीदवार हैं, सभी लड़ रहे हैं।
पहला मकसद है कि इंडियन गठबंधन को जिताना है, उसमें हमारा भी भागीदारी है, झारखंड मुक्ति मोर्चा की भागीदारी है और लेफ्ट से लेकर आरजेडी का भागीदारी है। इसलिए मेरा गिनना आम गिनने से नहीं, उसका जो है फलाफल क्या होगा उसको हम लोग गिनने रहे हैं कि चौदह को चौदह सीट कैसे जिताया जाए, इसलिए हम लोग काम कर रहे हैं।
हम लोग ने बैठ के अपनी जो राय विचार है वो सब हमारे नेतृत्व को बताया है और जो बेहतर होगा वही हम लोग काम करेंगे। हमारा पार्टी आला कमान तय करेगा, वो वो तो हम तो कार्यकर्ता हैं, तो पार्टी जो का जो निर्णय होगा वही सर सर्व।
चौदह की चौदह जो लोकसभा सीटें हैं झारखंड।
कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव केसी वेणुगोपाल के आवास पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ। लगभग ढाई घंटे तक जो है झारखंड की यूनिट यहाँ पर मौजूद रही। तस्वीरें दिखाना चाहूँगी कैमरामैन से कि एक बार कैमरा जो है घुमाए, आपको दिखाए कि झारखंड के कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर के साथ प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, इसी के साथ जो है चार मंत्री भी यहाँ पर मौजूद है, जो कि ढाई घंटे तक अंदर मौजूद थे। लोकसभा चुनावों को लेकर यह अहम बैठक रही, मैनिफेस्टो को लेकर यह अहम बैठक रही और साथ ही लोकसभा क्षेत्रों को लेकर फीडबैक भी लिया गया। गुलाम अहमद मीर साहब अब यहाँ से निकल रहे हैं। सर, एक सवाल का मैं चाहूँगी जवाब देते हुए जाइए, मैनिफेस्टो को लेकर भी जो है बातचीत हुई है, तो Jharkhand में सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है सरना धर्म कोड, क्या उसको भी मैनिफेस्टो में रखा जाएगा?
ऑलरेडी वो तो हमारे महान लीडर राहुल गांधी जी ने Ranchi के रैली में आपने देखा कि उसने पूरी कमिटमेंट के साथ कहा कि if we are voted to power Sarna Dharam code हम लागू करेंगे।
सर, इसके अलावा और किन खास मुद्दों पर चर्चा रही? चलिए, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आप सुनिए अभी कि जो है Jharkhand के प्रभारी हैं, उन्होंने कहा कि मैनिफेस्टो को लेकर भी चर्चा हुई है और सबसे जरूरी बात क्या है कि सरना धर्म कोड को लेकर भी बातचीत हुई है कि जो मैनिफेस्टो में रखा जाएगा। फिलहाल ये तस्वीरें देखिए, गुलाम अहमद मीर जो है यहाँ से निकल चुके हैं और इसी के साथ जो है रामेश्वर उरांव, बादल पत्रलेख, आलमगीर आलम भी निकल रहे हैं और बादल पत्रलेख भी यहाँ से निकल रहे हैं और लगभग ढाई घंटे तक ये बैठक चली है। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ मैं भावना, news11 Bharat, दिल्ली। कांग्रेस के कैबिनेट मंत्री बादल पत्रलेख इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। आज की जो बैठक हुई है राष्ट्रीय महासचिव केसी वेणुगोपाल के आवास पर, तो क्या इसमें ये माना जाए कि लोकसभा में भी जो है आप में से कोई चारों मंत्री में से कोई उतर सकता है और खासकर आपका नाम भी सबसे ज्यादा चर्चाओं में आ गया?
नहीं, वो सब लेकर कोई बात नहीं हुई। हम लोग अपने अपने जो जिन बातों को लेकर आपने बात कहा, हमारे सीनियर्स ने आपको तो उसके बारे में बताया ही। मैं एक बात और ऐड कर दूं कि जो हमारा मैनिफेस्टो बन रहा है तो Jharkhand को लेकर किन चीज़ों पर हमें फोकस करना है, उन चीज़ों को लेकर भी रायशुमारी हुई और हम लोग काफ़ी पॉजिटिव सकारात्मक वार्ता रहा। नेशनल पार्टी का ये कॉरम है कि हमें हमेशा अनुशासन में, दायरे में, और पार्टी क्या चाहती है, निर्देशों का अनुपालन करना, और हम पार्टी से क्या चाहते हैं, हमारे कौन से एजेंडे हैं जो हमारे Jharkhand वासियों के हित में है, भावनाओं से जुड़े हुए हैं, वो नेशनल एजेंडे में आना।
तो क्या मैनिफेस्टो में क्या शामिल होगा, इसको लेकर Jharkhand की तरफ से क्या रखा गया?
बिल्कुल, जो सीबी एक्ट में संशोधन हुआ है इसको लेकर, और दूसरा जो वहाँ पर हम लोगों ने सर्टेन इश्यूज है, जो ओबीसी आरक्षण है, सरना धर्म कोड है, इन सब जाति जनगणना है, इन सब को लेकर जो दूसरे राज्यों में ये चीज़ें हो रही है और हम लोग के साथ जिस तरह की टेक्निकल खामियां बताकर चीज़ों को रोका जा रहा है, उन सब को लेकर रायशुमारी की जा रही है कि हम लोग आगे इस पर बढ़ेंगे और जहाँ जो कमियां हैं उसको दूर करेंगे। और
एक तरफ लोकसभा चुनावों को लेकर बैठक और एक तरफ मैनिफेस्टो को लेकर, क्या इसके अलावा भी कुछ और डिस्कशन हुआ आज की बैठक?
नहीं, और सब जो है पूरे प्रदेश की सब जगह की स्थिति, कहाँ कैसी भौगोलिक स्थिति है, कैसे हमारी क्या पोजीशन है, पिछले लोकसभा में कैसे हम रहे थे, कहाँ पर चूक हुई थी, सब बातों पर सबने अपने व्यूज को रखा।
चलिए, शुक्रिया हमसे बात करेंगे। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ मैं भावना, news11 Bharat, दिल्ली। क्या।
और सहयोगी भावना के पास हम चलते हैं, हमारे साथ जुड़ी हुई हैं दिल्ली से। भावना, मंथन हो रहा है, लोकसभा चुनाव बहुत नजदीक है और कभी भी अब देखिए ये डुगडुगी बज सकती है, कभी भी अनाउंसमेंट हो सकता है, इसलिए हर पार्टियाँ अपने लिहाज से अपनी तैयारियों में जुटी हुई हैं। कांग्रेस भी अलग नहीं है, हालाँकि अब तक उम्मीदवारों के नाम पर सहमति बनी है नहीं बनी है ये सामने नहीं आ पाया है, लेकिन मंथन चल रहा है। अब दिल्ली में भी यही कुछ दिखा आज।
देखिए, आपको बता दूँ कि आज सुबह जो है सभी झारखंड कांग्रेस यूनिट के लीडर्स जो है दिल्ली पहुँच चुके थे और झारखंड भवन में लगभग वो रुके थे।
हम्म।
मैं एक एक करके पूरा जो है आर्थिक घटनाक्रम बताती हूँ।
जी।
बादल पत्रलेख की बात हो, आलमगीर आलम हो, रामेश्वर उरांव हो या फिर बन्ना गुप्ता हो, सभी लोग जो है वो दिल्ली में मौजूद है और लगभग जो है सभी बैठक में शामिल हुए। और जो ये बैठक है राष्ट्रीय महासचिव केसी वेणुगोपाला के आवास पर लगभग ढाई घंटे तक चली और इस बैठक में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के अलावा प्रदेश जो प्रभारी है गुलाम अहमद मीर वो भी मौजूद रहे। लगभग साढ़े चार बजे का टाइम था जब चारों मंत्री आते हैं और साढ़े पांच बजे का वक्त था जब प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष आते हैं। जैसे ही प्रभारी प्रदेश अध्यक्ष आते हैं तो एक तस्वीर हमने देखी कि प्रभारी प्रदेश अध्यक्ष जो है वो बाहर आते हैं, एक लाल रंग की फाइल उनके हाथ में होती है जिसे लेकर वो अंदर जाते हैं। उसके बाद वो बैठक जो है फिर शुरू हो जाती है। बताया गया है कि बैठक लोकसभा चुनावों को लेकर हुई है। लोकसभा क्षेत्र जो है उनके फीडबैक क्या रहे, पिछली बार परफॉर्मा क्या रहा, इस बार परफॉर्मा क्या हो सकता है, आने वाले समय में क्या रणनीति बनाई जानी चाहिए ताकि लोकसभा में जीत हासिल की जा सके, क्योंकि चौदह लोकसभा है, जेएमएम के साथ जो कांग्रेस है वो गठबंधन में है और ऐसे में कितनी सीटों पे चुनाव होना है इसका भी जो क्लियरिटी है वो एक हफ्ते बाद जो है करेक्ट हम अपने दर्शकों को बता दें, क्योंकि News 11 Bharat दिल्ली से जो अधिकतर खबरें बताता है उसमें ना सिर्फ मोहर लगती है बल्कि पुख्ता भी खबरें होती है।
जी। हम्म।
चाहे आप इसका सबसे बड़ा उदाहरण जो है हाल ही में हुए फर्स्ट लिस्ट को देखकर भी दे सकते हैं, जिसमें हमने समीर उरांव का नाम बताया था लोहरदगा से, और देखिए वैसा ही हुआ।
हम्म।
और ऐसे ही हम ये बात भी बड़े स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि एक हफ्ते बाद एक हफ्ते बाद जो है लिस्ट आ सकती है सीडब्ल्यूसी की बैठक के बाद, जिसमें झारखंड की भी लिस्ट जो है वो उसमें रहेगी, क्योंकि इस बार भी सीईसी की बैठक के बाद ये देखा गया कि झारखंड से लगभग 11 नामों के जो है लिस्ट सामने आती है। तो वैसे ही इसका भी यही जो है कंडीशन होने वाला है गठबंधन के साथ अगर हम देखें और झारखंड की लोकसभा सीटों की हम बात करें। अब बात होती है कि बातचीत किस किस पे हुई, तो सबसे पहले बता दूं कि लोकसभा क्षेत्रों में फीडबैक जो है वो लिया गया कि लोकसभा क्षेत्रों का फीडबैक क्या है। चारों मंत्रियों से लगभग ये फीडबैक एक घंटे तक लिया गया, उनसे सुना गया कि पिछली बार का परफॉर्मा क्या है, इस बार का परफॉर्मा क्या हो सकता है, किस चेहरे पर जो है दावेदारी की जा सकती है, क्योंकि पहले से कई नाम है जो कि चल रहे हैं। और जब राजेश ठाकुर बाहर आते हैं तो वो ये बताते हैं कि लगभग एक एक सीट से तीन तीन नाम है, सभी पर बातचीत चल रही है।
हम्म।
तो एक फीडबैक मंत्रियों का लेना भी जरूरी है, क्योंकि कांग्रेस खेमे के मंत्री ऐसे में उनसे फीडबैक लिया गया, लगभग एक घंटे तक ये फीडबैक हुआ।
दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मैनिफेस्टो कैसा बने, क्योंकि कहते हैं कि मैनिफेस्टो जैसा होता है जनता का रिएक्शन भी वैसा ही होता है। तो ऐसे में मैनिफेस्टो में कुछ बड़े मुद्दे रखे गए हैं लोकसभा चुनावों के लिहाज से। तो आप मान के चलिए कि अपना
लेकिन लेकिन भावना, सवाल ये है यहाँ पर कि देखिए बीजेपी ने पहले लिस्ट जारी कर दी है, क्योंकि वैसे भी अब वक्त बहुत कम है और ये तो अलायंस की बात होनी है, यहाँ पर सिर्फ कांग्रेस की बात हो है ऐसी बात तो है नहीं। आप इंडिया अलायंस में आप कितनी सीटों पर आपको आप कितनी सीटों पर दावेदारी कर रहे हैं, जेएमएम को कितनी सीटें देनी है, चाहे बाकी जो दल है आपके साथ उन्हें कितनी सीटें देनी है, ये खाका क्या अब तक तैयार नहीं हो पाया है? और शायद यही वजह है कि अब तक ये मंथन चल रहा है, अब तक ये चीजें चल रही हैं कि कौन कहां से कितनी सीटों पर लड़ेगा, जो सीटें मिलेंगी उस पर कौन दावेदारी पेश कर रहा है, यानी अब तक खिचड़ी पक रही है।
देखिए, नेशनल अलायंस कमेटी की जब बैठक चल रही थी मुकुल वासनिक जी के आवास पर, तब ये देखा गया था कि सीएलपी लीडर के साथ प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश प्रभारी मौजूद थे।
हम्म।
तब इन तमाम चीजों को लेकर एक डिस्कशन हुआ। फिर ये देखा गया कि जेएमएम यानी कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के तमाम लीडर आते हैं अपनी यूनिट्स के साथ, तो बैठक होती है। फिर चंपई सोरेन पहुंचते हैं जब पहली बार मुख्यमंत्री बनते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर, तब भी एक चर्चा जो है वहां पर होती हुई नजर आती है, सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत होती हुई नजर आती है। तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि सीट शेयरिंग को लेकर कहीं ना कहीं फार्मूला तैयार हो चुका है। लेकिन अब जो मुख्य चर्चा है वो इस बात को लेकर है कि जिन उम्मीदवारों पर दावेदारी ठोकी जा रही है, जिनमें वैकल्पिक तौर पर खुद राजेश ठाकुर ने बाहर निकल के बताया कि एक सीट पर तीन दावेदार है, तो उसमें से सबसे मजबूत दावेदारी किसकी है, इसको लेकर भी मंत्रियों से फीडबैक लिया गया है। साथ ही साथ फीडबैक इस बात को भी लेकर लिया गया है कि कांग्रेस किन लोकसभा क्षेत्रों पर मजबूती से उतर सकती है जिसमें कांग्रेस के हाथ जीत लगे। तो ऐसे में वो फीडबैक भी मंत्रियों ने दिया और ये भी जाना गया कि आखिर आने वाले समय में जो बूथ का लेकर काम चल रहा है कांग्रेस का, उसका कितना असर है और क्या संगठनात्मक तौर पर कांग्रेस की इतनी पैठ झारखंड में नजर आ रही है लोकसभा के लिहाज से। तो ये सारा एक फीडबैक है जो कि मंत्रियों से लिया गया। अब जिस तरीके से मैंने भी आप सभी को बताया कि मैनिफेस्टो एक बड़ा मुद्दा होगा, मैनिफेस्टो एक तरीके का ब्रह्मास्त्र है जो कि कांग्रेस चलाएगी झारखंड में। तो ऐसे में वो क्या मुद्दे रहेंगे ये जानना दर्शकों के लिए बेहद जरूरी है। तो सबसे बड़ा मुद्दा यही है सरना धर्म कोड, जिसको लेकर लगातार झारखंड में आवाजें उठती है, इसको लेकर कई बार प्रदर्शन भी किया गया है। अब बात आती है कि सरना धर्म कोड के अलावा क्या मुद्दे होंगे। सरना धर्म कोड के अलावा जो है जाति जनगणना पर भी बातचीत हो सकती है, यानी कि जातीय जनगणना भी घोषणा पत्र में मेंशन किया जा सकता है। इसके अलावा जो सबसे तीसरा और महत्वपूर्ण मुद्दा है वो यही है कि ओबीसी आरक्षण को लेकर भी घोषणा पत्र में बात रखी जा सकती है। यानी कि तीन बड़े मुद्दे जो कि झारखंड की जो है पैठ को मजबूत कर सकते हैं, कांग्रेस की पैठ को मजबूत कर सकते हैं, घोषणा पत्रों में डाले जाएंगे जातीय जनगणना, ओबीसी आरक्षण, और ये सभी मुद्दे बेहद खास है, अहम है, खासकर सरना धर्म कोड की अगर हम बात करें, क्योंकि गुलाम अहमद मीर से हमने बातचीत करी, प्रभारी है कांग्रेस के, उन्होंने कहा कि राहुल गांधी जब Ranchi जाते हैं जब वो जनता को संबोधित करते हैं तो इस मुद्दे को जरूर बोलते हुए नजर आते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि आदिवासियों के लिए ये मुद्दा कितना अहम है।
हम्म। हम्म।
यानी कि एक तरफ आप समझिए, जहां बीजेपी बूथ, जिला, नुक्कड़, कस्बा, गांव पर काम कर रही है, जहां उन्होंने सीएसी की बैठक करके अपने पहले प्रत्याशियों की जो सूची है वो जारी कर दी है और जिसमें सबसे ज्यादा प्रत्याशियों की अगर बात की जाए तो 80 परसेंट प्रत्याशी Jharkhand से जो है उन्होंने घोषित कर दिए हैं। यानी कि आदिवासी समुदाय के ऊपर बीजेपी का पूरा जोर है, पूरा फोकस है। प्रधानमंत्री भी कई बार जो है Jharkhand का दौरा कर चुके हैं। हाल ही में आपने हमने भी न्यूज के माध्यम से जो है अपने व्यूज के माध्यम से इन तमाम चीजों के तर्क भी जनता के सामने रखे हैं। तो ये समझिए कि पहली लिस्ट जो है तय समय से जो है जारी कर दी गई है, आदिवासी समाज के ऊपर फोकस है और उसी फोकस को कांग्रेस भी साधना चाहती है। यही कारण है कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा Jharkhand से होकर निकलती है। उसके बाद मैनिफेस्टो में इन तमाम मुद्दों को रखने की बातचीत होती है। आपको एक जानकारी दे दूं कि जब हम अब जो है केसी वेणुगोपाल जी के आवास के बाहर खड़े थे लगभग ढाई घंटे तक, तो ये पूरा घटनाक्रम जिस तरीके से हमने अपने दर्शकों को बताया, तो दूसरी तरफ कांग्रेस के मुख्यालय में मैनिफेस्टो कमेटी की बैठक चल रही थी। यानी कि सभी यूनिट्स को एक एक कर जो है बुलाया जा रहा है, सभी यूनिट से जानकारी ली जा रही है और लगभग क्योंकि हम कांग्रेस की बात कर रहे हैं तो 12 राज्यों की स्क्रीनिंग पूरी हो चुकी है, यानी कि 12 राज्यों को जो है देखा जा चुका है, उनके तथ्यों को समझा जा चुका है और वहीं मैनिफेस्टो कमेटी की जहां एक तरफ बैठक हो रही है तो दूसरी तरफ केसी वेणुगोपाला के आवास पर भी मैनिफेस्टो को लेकर बातचीत रखी गई, सुनी गई। अब बात यह उठती है कि मैनिफेस्टो से कितना फायदा होगा और लोकसभा क्षेत्रों के फीडबैक से कांग्रेस को कितना फायदा होगा। क्या ये फीडबैक और ये मैनिफेस्टो का ब्रह्मास्त्र वाकई में 2024 में कांग्रेस के लिए जो है मील का पत्थर साबित होगा? इस तरीके से जो तमाम चीजें उसको देखना दिलचस्प होगा। आरती।
चलिए, तो अब ये देखना होगा, सही कहा आपने कि ये दिलचस्प होगा देखना कि जिन मुद्दों को लेकर मंथन चल रहा है, चाहे वो मैनिफेस्टो की बात हो या कैंडिडेट लिस्ट तैयार करने की बात हो या फिर कौन सी सीट किसके हिस्से में आने वाली है इसकी बात हो, अब ये सब आने वाले समय में कितनी जल्दी तय हो पाता है ये देखना वाकई बहुत दिलचस्प होगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए भावना आपका। तो देखिए, अब मंथन चल रहा है, लोकसभा चुनाव है सामने और हर पार्टी अपने अपने स्तर से तैयारियों में लगी है। कांग्रेस का भी मंथन चल रहा है, दिल्ली में आज बैठक हुई है, अहम बैठक मानी जा रही है। केसी वेणुगोपाल के साथ बैठक हुई है, Jharkhand कोटे से जो कांग्रेस मंत्री हैं वो पहुंचे हैं, प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर वो भी मौजूद रहे और मंथन कई मुद्दों को लेकर, चाहे वो मैनिफेस्टो की बात हो, चाहे वो कैंडिडेट लिस्ट की लिस्ट को लेकर बात हो।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।